HAIRFALL हो रहा है, इन्फ्यूजन ऑयल प्रिपेयर कर लिया, लगाना कब है? हेयर ऑयलिंग के कितनी देर बाद बालों को धोना चाहिए? बाल धोने के बाद कितनी देर के बाद अपने बालों को बांध लेना चाहिए? HAIRFALL के दौरान कंघी करनी चाहिए, कितनी बार करनी चाहिए? आपके इन सभी कंफ्यूजन भरे सवालों का जवाब आज की वीडियो है। इस प्लेटफॉर्म पर इससे ज्यादा simple video related to your HAIRFALL I don't think आपको मिलने वाली है, इसलिए इस पूरी वीडियो को ध्यान से देखिएगा और अगर कंटेंट पसंद आए तो लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Let's check out what needs to be understood. हे मैंने कसम ली, हे तूने कसम ली, नहीं होंगे जुदा हम, हे मैंने कसम ली। अब कसम ली है तभी तो आपके सामने मौजूद हैं। नमस्कार और स्वागत है मेरे परिवार का उनके अपने चैनल Preity प्रेरणा पर। अगर चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो मेरा नाम है प्रेरणा, चैनल का नाम है Preity प्रेरणा और यहाँ पर मैं ऐसे ही गाते गुनगुनाते बहुत खूबसूरत सी डीआईवाई रेमेडीज अपने परिवार के साथ शेयर करती हूँ जिसे यूज करके वो काफी खुश हैं। अगर आप भी हमारे परिवार का हिस्सा बनना चाहते हैं तो नीचे जो लाल रंग का बटन है उसे क्लिक कर दीजिए, उसके बगल में एक बेल आइकन है उसे भी क्लिक कर दीजिए। बेल आप प्रेस करेंगे लेकिन बिलीव मी ये मेरी बेल है, जैसे ही मैं वीडियो अपलोड करूंगी आपके फोन पर एक घंटी बजेगी कि Preity प्रेरणा आ गई। So you are going to be there. Yes no, कसम लिए भाई आना ही पड़ेगा। तो आइए बात करते हैं कि क्या हेयर केयर रूटीन हमें फॉलो करना चाहिए during our HAIRFALL। HAIRFALL के दौरान कंघी करने में डर लगता है, शैम्पू करने में डर लगता है, डर लगता है ये ऑयल सूट करेगा या नहीं, हेयर रेमेडी प्रिपेयर तो कर ली, लगाएं या नहीं, इतने सारे कंफ्यूजन्स रहते हैं। तो आज सारे कंफ्यूजन्स को आप छोड़ दीजिए, जो रूटीन मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ इसको रिलीजियसली फॉलो कीजिए। एक हफ्ते के बाद अगर आपको चेंज नहीं दिखता है तो आप इसके अंदर अमेंडमेंट्स कर सकते हैं, अपने कन्वीनियंस के हिसाब से इसको चेंज कर सकते हैं and you can have the best of results for yourself. मैंने आप सभी के साथ इस वीडियो में शेयर किया था कि Monday, Tuesday, Wednesday and so on in days पर आपको क्या-क्या करना है, पर थोड़ा सा कंफ्यूजन हो गया था कुछ लोगों के लिए क्योंकि थर्सडे को हेड वॉश नहीं करते एंड सो ऑन। तो आज मैं आपको मंडे ट्यूसडे नहीं बल्कि DAY 1 DAY 2 के हिसाब से सारा का सारा रिजीम शेयर कर रही हूँ। आप इसको अपनी कन्वीनियंस के हिसाब से अपने वीक में सेट कर सकते हैं, जैसा आपको कंफर्टेबल है वैसा इसको यू नो क्यूरेट कर सकते हैं। तो शुरुआत करते हैं DAY 1 से। जब भी आप इस रूटीन को स्टार्ट कर रहे हैं, पहले दिन आप लोगों को फ्लैक्स सीड्स जेल प्रिपेयर करना है। मेरा पूरा परिवार जानता है कि फ्लैक्स सीड्स जेल कैसे प्रिपेयर करना है। आपको एक चम्मच फ्लैक्स सीड्स लेने हैं, पैन में डालना है, पानी बॉईल करना है, इसको अच्छे से उबलने देना है, ये जेल में तब्दील हो जाएगा और गरम-गरम ही इसको छान लेना है। जब आपके पास फ्लैक्स सीड्स, अ, जेल आ जाए, इसमें आपको लेना है या तो आधा चम्मच कोकोनट ऑयल या आधा चम्मच ऑलिव ऑयल या एक चौथाई चम्मच, अ, कैस्टर ऑयल, एक ही ऑयल आपको लेना है। अच्छे से ब्लेंड करना है, गरम जेल में ये अच्छे से ब्लेंड हो जाएगा। और उसके बाद इसको आपको अपने बालों में एज ऑयल, जैसे आप ऑयलिंग करते हैं, पूरे के पूरे स्कैल्प में रूट्स में अप्लाई करना है।
बाल गीले हो जाएंगे, जी बिल्कुल हो जाएंगे, इसीलिए आपको वक्त लेके ये प्रोसेस करना है और इसको एब्जॉर्ब होने देना है। देखिए जेल तो पूरा का पूरा एब्जॉर्ब हो जाएगा, ऑयल थोड़ा बहुत रह जाएगा बालों में, लेकिन अब आपको अपने बालों को ब्रॉडर कोम की हेल्प से सुलझा के और बांध लेना है। जी हाँ, day one is only oiling with this infusion. And आपके जो बाल है ना, जो अभी स्ट्रेस्ड आउट हो रखे हैं, जो you know गिरने के लिए आतुर हो रखे हैं, this is like taming it कि behave yourself, believe me. So day one पर आपको ये बहुत ही अच्छी सी न्यूट्रिटिव रेमेडी अपने बालों के लिए करनी है, उन्हें रिलैक्स करना है that you know everything is fine. Day number two, आप लोगों को सुबह उठकर अपने बालों में एग योक लगाना है। हम अंडे का इस्तेमाल नहीं करते। आप लोग चावल एक रात पहले भिगा सकते हैं और चावल के पानी का अपना you know application अपने बालों में कर सकते हैं। प्रॉपर अपने स्कैल्प पर लगाएंगे, स्कैल्प पर तो पूरा ही लगाना है क्योंकि HAIRFALL का काम हो रहा है। अगर लेंस पर भी लगाना चाहें तो बिल्कुल लगा सकते हैं, कोई टेंशन नहीं है। और अच्छे से लगा के आधे से 45 मिनट यानी कि 30 टू 45 मिनट्स अपने बालों में रख के and then shampoo your hair. Shampoo बदलने की कतई आवश्यकता नहीं है, जो आप इस्तेमाल कर रहे हैं वही शैम्पू आप यूज करेंगे। हम अपने बालों को कोई शौक नहीं देना चाहते नया, इसीलिए जो चला आ रहा है शैम्पू आप उसी को इस्तेमाल करेंगे। अच्छे से शैम्पू करेंगे, बहुत अच्छे से शैम्पू करेंगे, नो कंजूसी, राइट। थोड़ा सा भी रेसिड्यू रह जाएगा तो डैंड्रफ की प्रॉब्लम हो सकती है, फिर आप बोलेंगे अरे ये क्या रूटीन है, ये तो देखेंगे नहीं कि आपने गलती कर रखी है। इसीलिए अच्छे से वॉश करेंगे, पूरा प्रॉपर लेदर बनाएंगे और अच्छे से वॉश कर लेंगे, चाहे अंडा चाहे rice water, as you are comfortable. अरे DAY 3 क्यों नहीं आया? क्योंकि अभी DAY 2 कंप्लीट नहीं हुआ है। जब आप शैम्पू कर लेंगे तो रात के समय आपको लेना है कोकोनट ऑयल, इसमें आपको प्याज इन्फ्यूज करना है। हम प्याज इस्तेमाल नहीं करते तो आप लोग इसमें इन्फ्यूज कर सकते हैं अ लिटिल बिट ऑफ मेथी दाना इन कलौंजी के बीज। हल्का सा गुनगुना करना है, बीज को क्रश करके इसमें डालना है and you can use that. जो प्याज इस्तेमाल करते हैं वो हल्का सा प्याज उसी समय काटना है, बना के नहीं रखना। मम्मी बना के रख दो, शाम को बोल दिया 5 बजे और रात को लगा रहे हैं, ये नहीं होगा। उसी समय प्रिपेयर करना है। जैसे हल्का गुनगुना हो, बहुत सॉफ्ट हैंड से अपने बालों में लगाना है और बालों को बांध कर, खुला रख के नहीं सोना, बांध कर सो जाना है। नाउ अब आपका DAY 2 कंप्लीट होता है। डे नंबर 3, आप सोकर उठे, बालों में तेल लगा हुआ है, आज तो बाल धुलेंगे, कदापि नहीं, आज बाल नहीं धुलेंगे। आज आप अपने बालों को खोलेंगे क्योंकि बांधे हुए थे, खोलेंगे, कंघी करेंगे फिर से और फिर से बांध देंगे। जी हाँ, 3 स्ट्रैंड ब्रेड करिए, बन बनाइए, योर कॉल। अच्छे से अपने बालों को बांध के आज पूरा दिन तेल आपके बालों में रहेगा।
आपने तो कहा था कि क्लॉगिंग हो जाती है। देखिए आपके बालों में अभी HAIRFALL हो रहा है, there is some sort of confusion in the hair, इसीलिए हम उनको रिलैक्स कर रहे हैं, टेम कर रहे हैं, डिसिप्लिन कर रहे हैं एंड दैट्स वाई आप उनको रेगुलरली नहीं धोएँगे और तेल का you know ये इन्फ्यूजन उनके अंदर रहने देंगे। डे नंबर फोर, आज शैम्पू होगा। जी हाँ, आज शैम्पू होगा। चौथे दिन आप उठते ही अपने बालों को अच्छे से वॉश करेंगे। अनियन ऑयल का इन्फ्यूजन किया था, a little bit of smell could be there, इसीलिए प्रॉपर, अ, शैम्पू करेंगे तो स्मेल नहीं आएगी और सूखने देंगे। गीले बालों को बांधेंगे तो फिर बोलेंगे अरे स्मेल रह गई। गीले बालों को नहीं बांधना है, जब सूख जाए बाल उसके बाद कंघी करके फिर बालों को बांधेंगे तो स्मेल नहीं आएगी। तो डे फोर पर आपको सिर्फ शैम्पू करना है और पूरा दिन अपने बालों को रिलैक्स रहने देना है। आपके जो ऑयल ग्लैंड्स हैं उनको थोड़ी सी राहत मिलेगी कि भैया थैंक गॉड, अब you know जो ऑयल बहुत सारा था वो गया और हम फंक्शन कर सकते हैं। So day four is only shampooing your hair and nothing else. Day number five, hair fall अभी भी हुआ, इट्स ओके, इट्स ओके, अभी हम काम कर रहे हैं, बालों को समझ में आ रहा है कि अननेसेसरीली नहीं गिरना है, so please relax. Day number five आप लोगों को दोबारा से, अ, ऑयलिंग करनी है, अनियन ऑयल ही अपने बालों में लगाना है और टाई करके रख लेना है। अगेन आपको फ्रेश प्रिपेयर करना है अनियन ऑयल। जब भी आप दिन में कंफर्टेबल हैं आप अपने बालों में अनियन ऑयल लगाइए, जितना हो सके जल्दी लगा लीजिए क्योंकि पूरा दिन और पूरी रात हम चाहते हैं आपके बालों में रहे। तो अनियन ऑयल प्लेटिंग करके छोड़ दीजिए एंड पूरा day five is oiled hair again. इतना ज़्यादा ऑयल, रिलैक्स, रेमेडी है, कर रहे हैं, चल रहा है, सब ठीक होगा, don't worry, don't be sceptical, be positive. Day number six, आज आपको दोबारा से एग का या राइस का इस्तेमाल करना है। आज आप राइस वाटर की जगह चावल को उबाल सकते हैं। जो मांड का पानी आता है पकने के बाद, जो चावल का पानी आप एक्स्ट्रा ले लेते हैं, इसको मांड का पानी कहते हैं। आप इसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। एक घंटे तक ये पानी आपके बालों में रह सकता है और गजब के रिजल्ट्स आपको देगा। सिर्फ स्कैल्प में नहीं बल्कि पूरी लेंथ पे लगाइएगा, आप शाइन दिखेगा, आप उससे भी काफी खुश हो जाएँगे। जो एग का इस्तेमाल कर रहे हैं वो आधे घंटे के लिए एग योक लगा रहने दे सकते हैं। डू नॉट बी स्केप्टिकल कि एक हफ्ते में दो बार एग योक कैसे लगा ले। हम ये फिलहाल एक, एक रेमेडी आपके बालों में चल रही है, आप समझ रहे हैं। ये नॉर्मल नहीं करना है आपको कि कोई परेशानी नहीं है और लगे हुए अंडा लगाने में बालों में, ये आपको नहीं करना है। ओवर डोसेज ऑफ प्रोटीन बालों में हो सकता है, इसीलिए हम सिर्फ स्कैल्प पे काम कर रहे हैं HAIRFALL के लिए। तो सिर्फ स्कैल्प पे हल्के हाथों से आप लगा सकते हैं, absolutely no problem. And then wash off very very properly. जो शैम्पू आप यूज कर रहे हैं वही यूज करेंगे और अच्छे से वॉश करेंगे, कोई भी रेसिड्यू आपके बालों में नहीं रहना चाहिए। डे सिक्स पर शैम्पू करने के बाद आप अपने बालों में कुछ नहीं करेंगे, सिर्फ उसे कंघी करके बांधना चाहते हैं तो बांध सकते हैं, खुला रखना चाहते हैं तो आज खुला रख सकते हैं, absolutely no problem. And day seven, that is the last day of the week, आप कुछ नहीं करेंगे, आपके बालों को आप फ्री रहने देंगे। It is going to be a hair fasting day. जब कुछ नहीं करना, आप सौ बार कंघी कर सकते हैं, like hundred strokes, nothing else, कुछ नहीं, कोई एप्लीकेशन नहीं, बालों को जस्ट रिलैक्स रहने दीजिए। और डे नंबर एट पे दोबारा से DAY 1 स्टार्ट हो जाएगा।
समझ में आया? ये सात दिन अगर आपके बालों ने आपको रिवर्ट किया तो भाई बल्ले बल्ले आपको सूट कर गया है रूटीन और आप एग्जैक्टली ऐसे ही इसको दोबारा you know repeat करेंगे। अगर आपको लगता है कि किसी एक जगह पर you know it's not suiting me, I need some sort of change, some sort of you know आप खुद ही क्यूरेट करना चाहते हैं, एब्सोल्युटली कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैंने एक जनरलाइज्ड आपको रूटीन बना के दिया है कि इस इस तरह से ऑयलिंग होनी चाहिए थ्रू आउट द वीक, जिसके लिए बहुत सारे लोग कंफ्यूज रहते हैं, भाई कब लगाएं, कब सर धोएं, कितनी देर के लिए लगाएं, लगा रहने दें या छोड़ दें या क्या करें। तो आप इस चीज़ को फॉलो कर सकते हैं और इसके अंदर अमेंडमेंट्स कर सकते हैं as per your requirements, absolutely no problem. तो कैसा लगा प्रेजेंटेशन? अब इससे ज़्यादा सिंपल भाषा में तो शायद ही आपको कोई समझा सकता है कि DAY 1, DAY 2, DAY 3 आपको क्या करना है अगर आपको HAIRFALL हो रहा है तो। अगर आप इस रूटीन को रिलीजियसली फॉलो कर लेते हैं तो I am pretty sure कि मेरे परिवार के जो भी लोग HAIRFALL को फेस कर रहे हैं उनको गजब के रिजल्ट्स मिलेंगे and you are going to be really happy. अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो do give it a thumbs up, और ऑलरेडी दे चुके हैं तो दोबारा मत करना, अनलाइक हो जाएगा। अगर आपको लगता है कि किसी को इस वीडियो की आवश्यकता है and they can benefit out of it, तो उनके साथ इस वीडियो को डेफिनेटली शेयर कीजिए। अगर आपके कोई भी सजेशंस हैं, कोई भी क्वेरीज हैं related to me, my videos, my content, do write down in the comment section और मैं उसको आंसर करने के लिए वहां पर हाजिर हो जाऊंगी। आशा करती हूँ आपको मेरा प्रस्तुति हमेशा पसंद आ रही है। मेरे व्लॉग चैनल को भी आप बहुत सारा प्यार दे रहे हैं, thank you so very much. आप उसको क्यूरेट कर रहे हैं उस चैनल को, do let me know कैसे कैसे करना है। I am new towards you know that vlogging thing, तो आप लोग मुझे डेफिनेटली गाइड कीजिए and I will do the needful. I see all in the next video with something magical for you. तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिए, खुश रहिए और Preity प्रेरणा के चैनल से जुड़े रहिए। Thank you so very much. Keep smiling. Consider again to my beautiful family, again my mini series, again to my beautiful, again मेरे पूरे परिवार, again to my beautiful, again to my beautiful family out there. Consider this video as one of my mini hair care series जिसको आप अमेजिंगली इस्तेमाल करेंगे और अपने लिए बेहतरीन रिजल्ट्स लेंगे। Let's check out how it is to be done. I don't know where is, पूरा कुचरा कर दिया।